हमारे देश में पैदा वाले नजाने कितने ही स्टुईएंट्स का सपना होता है आईटी मेरी भी जिन्दगी का ये सपना था और वो कम्प्लीट हुआ 22 जुलाई तो ये मेरा पहला दिन था जब मैं आईटी की तरफ जा रहा था मेरे साथ मेरे कुछ दोस्त है जो मुझे छोड़ने जा रहे थे तो कई सारी मेरे पास क्लिप पढ़ी हुई थी जब मैं टाइम आईटी में था आईटी में पढ़ाई कर रहा था तो छोटी छोटी क्लिप्स थी बाद में मैंने सोचा वहां से निकलने के बाद मैंने सोचा च हमारे लिए भी आईटी इंपोर्टेंट था महान था आईटी के गेट पर पहुंचे ये कुछ नजा रहा था हम लोगों ने रुक के सेल्फिय वगरा ली ये मेरे साथ मेरा दोस्त है जो हमेशा मेरे साथ रहता है हर मुसीबत मेरे शाथ रहता है डॉक्यमेंटेशन करने के पहले का ये शीन है और उसके बाद डॉक्यमेंटेशन हुआ मुझे रूम नंबर एलाउट हुआ सी 431 हाल 11 माम लोग काफी ठके हुए थे उस ताइम पे खाना खाया और फॉर्चिनेटली छोले बटूरे था तो ये सीन है नेक्स डे ब्रेकफास का मैं बहुत एक्साइटेट था कि क्या क्या खाने में मिलेगा ये था कुछ डिनर इनर में इस तरीके से ठका और अगर आप नॉन वेजिटेरियन है तो कुछ इस तरीके का खाना जो है आईटी में शर्व होता है तो चलिए मैं अब दिखाता हूँ आपको अपना रूम ये म मिली थी पैन था लाइट थी बस और पढ़ाई करने के लिए काफी सारी किताबे जो है लाइबरेरी में शूग हुई थी और ये वो शीन है जब मैंने क्लासे सुरू होने के बाद पढ़ाई करने के लिए बनाया आईटी का फस्दे था जब मैं मेरे पास साइकल नहीं था मैंने ओला का साइकल लिया और केमपस घूमने के लिए निकल लिया देख सकते हैं साइट में ओटी के पास जो डॉमिनियल्स है तो वहां पे कुछ बारिस होने के बाद बाइक्स वगेरा सब पड़ी हुई थी ऐसे ही और ऐसा कुछ था नजारा मेरा फस्दे का बहुत लोग खाली टाइम पर बैठते थे और ये देख सकते हैं मैं किसी एक दिन सायद ये सरदियों का सीन है और ये उस टाइम का सीन है जब मेरा दोस्त देख मुझे मिलने आया था और हम मैं उसको घूमाने के लिए ले गया था और ये सायद इस पोर्ट कॉम्प्लेक्स के पास का कहीं का सीन है परस मंस में घूमा था मैं इधर इसको बोलते हैं एरोइसपेस डिपार्टमेंट का वो था वहां पर हैले पैट बना हुआ है यह मैस जाने का अईरिया है बारिस के टाइम पर आईटी मेरे रूम से या आईटी देखने का अलग ही मज़ा होता है अलग ही सब्सक्राइब दूपान लेके आई चारों तरफ पारीस कड़ाके की आवाज वह दिन का ये क्लिप था और ऐसे ही क्लास जाते टाइम मेरी आदत रहती थी कि मेरे हाथ में मोबाइल रहता था कोई फ्रेंड नहीं रहता था तो मैं जो है क्लिप बना लिया करता था तो यह क आई आई टी से बाहर जाते टाइम कहीं पर घुमने जा रहा हूं तो बस चोटी चोटी क्लिप से और यह क्लिप से और केमपस अच्छा था अच्छा लगता था चालों तरफ अर्याली थी हरा भरा दिखता था बहुत सारे स्पोर्ट्स के जो हैं गेम्स हो थे वहां पर वि सकते हैं यह क्लास रूम है सायद यहां पर मेरी मास ट्रंस पर या फ्लीड का क्लास चलता रहता था मुझे याद नहीं किस क्लास का है और अगर आपको लगता है कि आई टी में क्या पढ़ाया जाता है तो आप इस पेपर पर जो लिखी चीजे हुए हैं प्रॉस करके वीड चीजे चलती रहती हैं लेकिन हम लोगों ने मैंने जो है ज्यादा तर एक्स्प्लोर किया थोड़ा बहुत पड़ा जो भी था एक्जाम का टाइम होता है तब ही जाता था यह ओटी का बार ओटी का सीन है यहां पर कई सारे कल्च्रल पोड एक्टिविटीज या प्रोग्र को सजा रखा था तो यह सीन है जब माधुष रॉक बेंड आये थे उनका परफॉमेंस का तो इंज्जॉय कर सकते हैं इस परफॉमेंस को बहुत यह अच्छा लगाता मुझे मेरा फस्ट एक्स्पिरिंस था किसी कल्चिरल प्रोग्राम में वह भी आयटी में तो मैंने अच्छे जारे नियुदे कल बेच्छे चाले आपड़ी में उड़ी में ह्रिष्ट ए सुपरीर विश्ट अब आप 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 अल्रा इजी में आप अल्रा इस तर्कॉर और आप जो थो मैं इसन वाइब को सारी लोग आते हैं इसकी निए बड़ा थिरी जोत है और इंसकॉन के लोग जो होते हैं हर एक चीज को साइन्स से रिलेट करके इस तरीके से वाकू भी समझाते हैं कि आपको बिलीव होने लग जाएगा इंसकॉन पे और ट्रस्ट हो जाएगा हो सकता है आप इंसकॉन को जॉइन भी करें आई टी में बहुत सारा इंस्कोन का जो है चलते रहता है program चलते रहते हैं वह लो लोग घगवत गीता के बारे में कई सारे week में le churches लेते रहते हैं और कई सारे seniors होते हैं जो आपको guide करेंगे अगर आप intres रखते हैं भगवत गीता या फिर spirituality में तो वह लोग आपको एसिस्स करते हैं आप जा भी सकते हैं वहांपे जुआयन भी कर सकते है और थे हरी क्रिश्ना मूव्मेंट का एक पाड बन सकते हैं यह मेरा इस जल्दी-जल्दी से और यह बहुत क्लीन रहता था डेली शफाई होती थी डेली क्लीनिंग होती थी और इसी वजह साफ सुथरा रहता था ताकि कोई बीमार नहों और अच्छे से पढ़ाई पाएं यह बाहर का सीन था यहां पर कुछ बच्चे जो है इवनिंग टाइम पर खेलते थे या फिर बैडमिंटन होते रहता था मैं तो कभी यहां पर खेलता नहीं था बॉलीबॉल काफी टाइम मैंने क्वेला हुआ है वहां पर एवनिंग में भी इनिंग भी जाता था और फ्रेशर्स का जो प्रोग्राम होता है तो मैंने उसमें भी पर्टिस्पेट किया था हमारे टीम फाइनल में शायद फाइनल में या सेमी फाइनल में पहुंची थी और उसके लिए जो है मुझे बाद मेडल में दिया गया था पड़िशिपेंस का तो मेरे पास है अभी आप फोटो में लास्ट में देखेंगे यह था हमारा साइकल स्टेंड यह रही मेरी साइकल और हम लोग जो है साइकल पे निकल लेते केंपस की तरफ या फिर क्लास की तरफ देख सकते हैं रोड बहुत अच्छा हुआ करता था यह मैं पता नहीं था कि एक दिन यह सारी क्लिप्स को जो है कंपाइल करके एक वीडियो बनाओंगा जिस मैं ऐसे ही क्लिप ले लेता था कि कभी भी फिचर में अगर कुछ याद दाएगा तो यह क्लिप जो है देखेंगे इस वज़े से में छोटी-छोटी क्लिप बना लेता था और पता नहीं कैसे आज मेरा मन केर गया मैंने सुचा इन वीडियो को कंपाइल करके एक वीडियो बना देता हूं देख सकते हैं यह रोड है हमारे हॉल से जो है एकैडमिक ब्लोग जाने में और हॉल 11 से हॉल 11 से एकैडमिक सायद वन किलोमेटर तो होगा होगा तो उसके लिए हमें साइकल यूज करना पड़ता था क्योंकि जल्दी पहुशना होता था प्रोफेसर का डर रहता था अगर आप लेट होंगे तो बाते सुनाएगा हो सकते आपको अं यë द्यूल का सीने कłem है यह कुछ दिखनी के रहा हार हां कि इदर सामने पर जू है हैं पहुत घ्रींगेट आये यह यहां थाल्सराइबूल मेरें नहीं यह बास्केटैंड रखाटेन फ्र Señ पार कारट है वहां पर यह सामने घर्स असैड़ 사 therapist और इसके में रगल में है क्र मैं सचिंग जो है बन रहा होता है तो यहां पर भी बन रहा होता है बन रहा था और इसके पात्रीच जहां पर हमें जरूरत की चीजे या टी-शर वगरा यह to cognitive logo मिलती थी तो मैंने भी कई बारी सहिस कर एक वहन से और यह गेट का सीने किसी दिन सायद में बाहर जा रहा था यह उसकी क्लिप है जब मैं आइटी से यह फिर कुछ बाहर गेट पर कुछ सामान लेना होंगा तो यह गेट का सीने यह में गेट है आइटी का आप देख सकते हैं मेरा उमा वाल ही गिए है है कि इसन आइट चुक We अघ्लिप हो रही है कि क्लिप और यह कुछ वर स्काइब करुछ पिर जब देख लीजे इस तरह के से कुछ फ्रूम था मैंने बना रखा ता जिब भी मिदा ह admire आईटी में बहुत अच्छा जी में लेकिन मैं नहीं चाहता था मैंने एक यही रोप मंगारे के रखी थी और इसी के हल्प से थोड़ा बहुत एक्सेस करता था यह मेरा रूम था पॉजिटीव रहने की काफी कोसिस करता था मैं ऐसे फालतू-फालतू के कोड्स या अच्छे कोड्स जो है दिवाल पे चिपका के मैं रखता था और यह देख सकते हैं कि पढ़ाई से रिलेटेट मैंने कितना सारा चीज चिपका रखा था ताकि यह सारी चीज़े मेरे दिमाग में जाए और जो भी मेरा है वह हो जिस चीज का सभी को इंतिजार रहता है वह है अंतरागनी अंतरागनी आईडी कानफुत का बहुत ही बड़ा कल्चरल फ्रेस्ट है और देख सकते हैं कि यह परफॉर्मेंस आई डीजे नाइट की है डीजे नाइट चल रहता था था बश्केर मास जून रहते हैं में उचल रहते हैं एक दिल यह परफॉर्मेंस आईडा मितर वे दिया था और पिक्ली थी तो हम अरट एवे अगज़ो हुआ है है यह जो है मेरे दोस्त है कुस जिनके साथ मेरे बैस्पमेट है जो गए मितलिकात में जो है वहां पिक्षा और दूंते रहता था बहुत आप रहता है कि नहीं अगा चीच्छी जगापे भी है और अब इस होप्या हम सबगों आप आब हु ज्यादा ही खास है अभी हो आएगा विख लिप आएगी शायद तो यह कुछ अमित्रिवेदी का परफॉमिंस था जिस पर हम लोग मज़े ले रहे थे डांस कर रहे होते थे और इंजॉय था ये सारी सीजों का बहुत ही मज़ा बहुत यूनिक अंतरागनी होता था बहुत- सकते हैं सब कितना भीड़ बाहर होता था कोई भी इस ताइम पर होस्टेल पर नहीं मिलेगा हां एक दो पाकल जो पढ़ाई के लिए फिरा ही पागल होगा कि मुझे बस इसी में लगे रहे हैं वही रहता था बाकी लगबग लगबग सब ही जो है और रूम से बाहर ही होते यहीं पर मिलते थे जांतरा की के लिए यह मेरा वो दोस्त है जो भी आईटी में मेरे साथ ज्यादा तर रहता था बोद्रा यह कुछ चीजें हैं जो सायद में और यह मैं इसके साथ वहां वहां जाता था जहां पर जाना अलाउड नहीं होता था कई वारी यह पागल पनी भी करता था लेकिन वाकई बहुत फणी और बहुत यूनिक बंदा था बहुत मजा आता था इसके इसके साथ मुझे और बोद्रे अगर यह वीडियो देख रहा है तो भाई रेली आई मिस्यू और अभी शेक अभी शेक भी एक दोस्ता जिसको मैं मिस करता हूं अभी वी त अ एसए ही कसी दिन का सुर्की ने ये और अएटी पह बैठा हुए मैं यह उएटी थे जहां कल्क 라고रा होते थे ये मेरा उपर टबार में बाहर पर में बाहर से ख्रादीयों की दिनों की प्रवocarर्याफ ह Tipळ और यह यह चाए का और यह जो है मेरे हस्टल के बाहर का सीने में कटैडिन फोटो जो मैंने इटिमीड है क्लिकली किये क्रिकाया में नीचे आएल हरूल में एक स्टोर होता हैं मेरे भी हॉल पर नीचे षस्टोर थ overlap और वह अध्यों मेरा एक डोस था इन्यूरा आए टी में मेरे पास मुटा जिस में यह च्चाइ और कभी-कभी रंगीन पानी भी पीता था तो अपना मज़ा होता है था कोल्डिंग पियो रंगीन पानी पियो कुछ मेरी तस्वीरे हैं जो मैंने आईटी में ली और एज इस वीडियो में पुट कर रहा हूं तो यह एक और मेरा दोस्त है जिसका नाम है महंदर यह भी बहुत फणी है बहुत फणी था और यह वह मेडल है जो मुझे बॉलीवल के लिए मिला था तो यह कुछ मेरे मेमरी का वीडियो था कुछ मेरी मेमरी थी और अगर में वीडियो पचान रहा है तो लाइक और शब्सक झाल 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 झाल